कि हलो अब्रीवल निमसेट 24 का रेजल्ट आ चुका है और इस बार भी इंडिया का बैस्ट रेजल्ट इंपीटस ग्रूप उल से वो रेजल्ट आप देख रहे हैं और जो बच्चे सिलेक्ट हुएं उनके इंटर्व्यू भी मैं आपके साथ शेर कर रहा हूं और मैं आप सब बच्चों का सेकेंड ड्रॉप भी हो सकता है कुछ एकदम लास्ट मुवमेंट पर जोड़े हुए बच्चे भी हैं जिन्होंने ड्रॉप लिया उनका क्या माइंट सैट था यह सारी चीजे आपको मिलेगी और मैं शियूर हूं आप किसी ना किसी इंटर्व्यू से ज़रू सबसे पहले आप उन सभी वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिए सबस्क्राइब अब जब उन वीडियो को सुनेंगे उन बच्चों की सकी स्चेस स्टोरी सुनेंगे तो अपने आप ही समझ जाएंगे कि इंपिटस गूरू क्या है और क्यों इंपिटस गूरू का रिजल्ट बैस्ट है यह सारी चीजे आपको समझ में आएंगी अब बात आती है कोशन क्योंकि जब बच्चों का एड़िशन होता है रिजल्ट आता है तो लिमिटेट सीट होती हैं बच्चे बहुत ज्यादा होते हैं तो ऐसे में हर बच्चे का तो सेलेक्शन नहीं हो सकता पर अगर आपका ड्रीम है कि एनाइटी जाना है और कंप्रोमाइज नहीं करना है तो क्या ड्रॉप लेना सही है या गलत है इस पर पहले दो मिट बात करूंगा फिर मैं आपको इस बैच्च के बारे में डीटेल में बताऊंगा एक और बात बता दूं कि यह बैच्च मुझे 10 जुलाई से स्टार्ट करना था और 10 जुलाई से ही स्टार्ट हो रहा ह बट जैसे ही रिजल्ट आया जिन बच्चों को कंप्रोमाइज नहीं करना था जिनकी रेंक हायर साइट थी यह जो डिफ्रेंट जगे के बच्चे थे उन्होंने का कि नहीं सर्थ लेट मत करिये तो प्रियास बैच्च का रिजिस्ट्रेशन ओपन भी हो गया और बच्चों जम्प मानना तो पीछे भी जाना पड़ेगा इस बार का पेपर और बेसिक था और स्टॉंग कंसेप चाहिए थे दूसरा सेक्शन टेस्ट है तो रिजिनिंग कॉंट बेसिक मैस हायर मैस इन सबकी जवत पड़ेगी तो इंपीटर्स गुरुकुल ने इस पैक्शन भी ले है और अल्रेडी कंसेप बिल्डिंग टेस्स स्टार्ट हो गए जिसमें की बेसिक माथमेटिक्स कॉंटिटे अप्टिट्यूट एलार के कोश्चन होंगे नाइन टेंस की मैस के भी टेस्ट होंगे जिससे पता चले आपकी बेसिक्स लेवल क्या है कंप्यूटर की टेस्टि इसलिए बच्चों ने उसको पढ़ना चालू कर दिया आप इमिजेटली जॉइन करें इस बैच को पूरी प्रॉपरली तरीके से स्टार्ट कर दिया जाएगा अभी जो बेसिक क्लास हैं वह भी आप अटेंड कर पाएंगे तो इसमें कुछ भी मिसिंग नहीं होगा अब ब पाएंगे देखो यार बच्चे ने ड्रॉप लिया था या सेकिंड ड्रॉप लिया था पर रिजल्ट दिया मैंने अभी कुछ बच्चों के जो इंटर्विव लिए डालें देखिएगा पर आगर आपका रिजल्ट बिगड़ गया तो लोग बोलेंगे यह इस बात पर डि जा सकता है प्लेस्मेंट भी हो सकता हो जाए कम है पर हो सकता हो जाए बट यह कंप्रोमाइज है और कंप्रोमाइज कहीं ना कहीं आगे तक कंप्रोमाइज कराता है पहला कंप्रोमाइज कॉलेज फिर जॉब फिर सैली एंड सोन चलता रहता है पर अगर पहले कंप्रोमाइ पहीं नहीं फरक पढ़ता नाइटी का आपके ड्रॉप के एक काने में अपकी लाइटी जाने से आपकी लाइफ में बहुत बड़ा पढ़े होगा एक हीनल करके आया हूं और कुछ चंद लोगों में हूं में सोची नहीं कितने लोग जाएंगे निम्सेट के तुरू एनइटी में केवल थाउजंस लो लग वक्त है ना अब इतने सारे बच्चों में केवल इतने से बच्चे जाने वाले तो आप भीड से अलग हो जाते हैं आप पीड का कारेण बना चीए यानि वह जो क्राऊड एक क्राऊड को को कोई आप को इसको कोशिश करे प्रयास बहुниз कर में तो कोई अगर आपने मन बनाया है भूद्र का इस रोग हैं 30 अपने बhetंड से और अंदे बहुत से कॉन्प प्रूसा रखकें मैं कह रहा हूं यह मत लेना खुझ से क्योंकि आपको अपनी मेहनत कई गुना करनी पड़ेगी जब मैं भी ड्रॉपर बच्चों का इंटर्व्यू लेता हूं तो मेरी बात करते हैं कि सार आपने बोला था यह साल इंवेस्टमेंट हमने वैसी किया आपने बात बोली कि ड्रॉपर बच्चों आपके सेलेक्शन के चांज जादा होते हैं तो अगर आपके मन में डर है मत लीजेगा ड्रॉप फिर आप जो भी करना चाहें कर सकते हैं कंप्रोमाइज कर लेजिए कोई ठीक तक प्राइवेट कॉलिन ले लिए वहां जाकर मैनत करिए बट यदि आप कंप्रोमाइज नही लिए जुड़ना चाहिए कि जो चीजे आपको में मिलेंगी वह आपको कहीं और नहीं मिल सकते सबसे पहले नौलेज मास का बहुत ही टेक्निकल राइट सॉल्विंग अप्रोच जो आपको मुझे नहीं लगता मिलता है कि बहुत ही बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक क और इस बैच के रेजिश्रेशन हो गए अब तुरंत जैसे सेशन सुनते हैं एडविशन लीजिए टाइम ली पड़ी है क्या होता है हम लोग कई बार सोचते कर लेंगे कर लेंगे कर लेंगे ऐसा मत करें आप मेंसे कई लोग जो ड्रॉप ले रहे हैं आपको भी पता है आ तो नुमर वन इस कोर्स मेh जो होगा रेगुलर क्लास्ज होंगी एवरी डेक करीब करीब दोॡो क्राश्स में कभी-थे इन क्लास्जłem 178 वा सकती demonstrating शर्टर नॉर्मल्मली एक लास होती क्योवकि संदे कुम सथ होता उसके लिए आप चाश्यjang The regular two classes यह ने इस गुरू कुल में जितना डीटेल में चीज़े हो सकती हैं इवन रेगुलर कोर्स कैसीरीज इंक्लूडिंग मैजिकल तक इतना कुछ कंटेन होता है जो आप जब पच्छे जॉइन करते हैं तो समझ पाते हैं तो नमबर वन रेगुलर टू क्लास तो होंगी मौनिग इवनिंग अब माल लीजिया आप लाइप च्वाइन कर रहें और सपोज आप मामनिंग लास या इवनिंग क्लास किसी वज़े से नहीं देख पाते हैं कोई दिकत नहीं उसको रिक्रदेश को आप पीछे हो जाएंगा अच्छा इस क्लासेज में बेसिक और एक और स्पेशल सेशन भी होगा अगर किसी बच्चे का मैज वीख है तो एक मैस की सेपरेट सेशन भी होगी जिनके लिए इस तरह से आपको टू थ्री क्लासे अटेंड करना है ड्यूरेशन अफ वन एड़ाफ और से टू आर की होगी नॉल्मली मेरी जैसे क्लास होती है वह टू टू एड़ाफ चलती है कर थे पिर संडे को अबichen में बहुत चेंज की आपके टेस्ट होंगे कं से बिल्लिंग टेस्ट जिस में मैं बैसिक ऑंट केके टेस्ट होगै अभी बैसिक मैस के टेस्ट हो रहा है जिसमें नैंटिग्ल की मैस फिर धीरे-धीरे जो-जो टॉक कवल हुते जाएंगे आप दे स्टार्ट कए तो है अडीटेल में टॉपिक की ये बरीटभीय तक है तो को इसवे क्रोंपार कि'll वही होगा सन्य स्टार्ट किसे हो रहाँ है मतलब मेंस्था कि नरीचिशन कटॉटर सब्सक्राइब यौया वही मतलब मैं पीछे बहुत सारे ऐसे एक्षिन जिससे और अच्छा रिजल्ट हो सके वह मैंने ले लिए तो इस तरह से टेस्ट होंगे और आप बात आती है टेस्ट पेपर के प्रिंटेट सॉलूशन तो होंगे बट एक यूनिक चीज जो कोई और नहीं देता कोई बोलता भी है मुझे कई बच्चे बताते हैं सर बोला था एक दो बार हुए उसके बाद फिर नहीं हुए मैं जो आपके टेस्ट लूँगा नॉल्मली मोस्ट अफ दा टेस्ट जो बहुत ही सिंपल अलग बात है नहीं तो मोस्ट अफ दा जो संडे टेस्ट होते हैं उनके रेगुलर लाइव अनालिसिस दूँगा जिससे आपकी कोश्चन सॉल्विंग अप्रोच डवलब होगी है है आप कोश्चन को कुछली सॉल्व कर पाएंगे इस टेप को कैसे सेव करना है क्या ट्रिक हो सकती है ओप्षिन को कैसे रेजट करना है अक्यूरीसी कैसे बढ़ा है जैसे टुन्टी फॉर के पेपर में कई बच्चों की रॉंक ज्यादा हुए तो वह रॉंक ज्यादा ना हूँ accuracy level कैसे बढ़ा हैं यह सारी चीजे सीखेंगे और यह जुलाई से लेके December जनवरी मिट तक आपका पहला फेस का syllabus कम्प्लीट होगा जिसमें मैस LR कॉंच English वाले portion को cover कर दिया जाएगा इंग्लिश में क्या क्या मिलेगा वह बता देता हूं इसके भी प्रिंटेट सॉलूशन होते पर इसको भी मैं क्लास में discuss करता हूं यह सबसे यूनिक चीज है जिससे कि आपके डाउट ही नहीं आते कई बच्चे बोलते हैं सर डाउट आएंगे तो क्या होगा मैं बोलता हूं डाउट आएंगे नहीं आप लिख लो नहीं आएंगे और सच में नहीं आते हैं कि आप बिल्कुछ चिंता मत करो आप ऑनलाइन बच्चों के इंटर्व्यू सुनों जो मैंने भी लिए वो कहते हैं सर कभी फीलिंग ही नहीं कि हम क्लासरूम में नहीं ऑनलाइन क्लास में भी यह फीलिंग आपको आ सकती इस लेवल की क्या होगी तो आपको यह पेपर जो होते हैं नॉर्मली जो जित्ती शीट होती हैं जो सिंपल कोशन होते हैं बहुत सिंपल अलग बात है दर्वाइस वो भी डिसकस होती है तो यह चलेगा यानि आपको किसी तरह की कोई गाइट की जववत नहीं है फिर भी एकाद गाइड आप रखन होगे फाइनल कॉंड़ाउन होगा और सप्राइज हों और यह टेस्ट बढ़ते बढ़ते इतने हो जाएंगे कि पर डे आप एक टेस्ट देंगे इवन आखरी आखरी में तो एक दिन में दो दो टेस्ट देंगे हर लेवल का टेस्ट देंगे जैसे इस बार हुआ है दोसो कोर्स करने के बाद आप केवल और एक और बात बता दूं कि आप इंपिटस में मैस एलार कंप्यूटर नहीं सीखने वाले यह तो सीखेंगे मैस तो आपको कोई भी अच्छी पढ़ा सकता हो सकता है पर जो इंपिटस में सबसी यूनिक चीज सीखोगे वह है लाइफ लाइफ कि लाइफ में भी कोई प्रॉल्लम ऐसी नहीं हो सकती जिसका सॉलूशन और सॉलूशन नहीं तो प्रॉल्लम भी नहीं तो आप कुछ इतना कुछ सीखेंगे जो आपकी इंटायल लाइफ काम आने वाला है आज भी इंपिटस गुरू कुल में 20-25-25 साल पुराने बच्चे जोड़े हुए कोई भी पुराना बच्चे आसा नहीं होता मुझसे डिसकनेक्ट होता जोड़े होते हैं और यहीं इंपिटस गुरू की सफलता है आज इंपिटस में बच्चे सबसे अदा सीनियर बच्चों के थुरू जूड़ते हैं आप किसी भी इनाइटी में गए अपने आपको तयार कर लीजिए पूरी तरह से यह सोच लीजिए कि मुझे अपने आपको 100% देना है जो जो बाते बोलूं वो करिए रेगुलर डिसिप्लेन कंसिस्टेंसी के साथ अगर आप 4-6-8 घंटे मेहनत कर लगते हैं तो मुझे नहीं लगता यह प्रियास आपको नहीं करना चाहिए प्रियास बैच के साथ एक ऐसा प्रियास करो जो आपका 100% में अब मुझे उम्मीद है कि होगा अब इस बैच को लेना कैसे उसका डिस्क्रिप्शन में प्रॉपर लिंक दिया है आप पे जाके ले सकते हैं आप एफसाइट से जाके ले सकते हैं डिस्क् आपकी पर्फॉर्मेंस के आ रही है वह रेगूला बेसे पर मैं चेक करता हूं उस पर आपका कहीं पर भी कुछ अपडाउन होता आप मुझसे बात कर सकेंगे और आप खुद इंप्रूमेंट करेंगे तो यह जो प्रियास बैच है यह आपकी लाइफ चेंजिंग बैस एक हपते में ही समझ में आने लगी है थैंक यू एंड अल दे बैस्ट